Hello viewers, welcome to my channel Ritesh all in one. और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, आज मैं एक डिश की Recipe आपके लिए लेकर आया हूँ और इस डिश का नाम है अइरसा। यह एक Chhattisgarhi पारंपरिक व्यंजन है जिसे बहुत ही आसानी से बहुत ही कम सामानों में तैयार किया जाता है। इसके लिए हमें सिर्फ चावल, गुड़ और तेल की आवश्यकता होती है। तो चलिए देखते हैं ये कैसे तैयार किया जाता है। इसके लिए आपको सबसे पहले चावल लेना है और चावल को सात से आठ घंटे पानी में भिगो कर रखना है और उसके बाद इसे छाँव में इस तरह बस कुछ देरों के लिए सुखा देना है। किसी चादर पर आप फैला सकते हैं और उसके बाद में आप इसे ग्राइंड कर लेंगे। बिल्कुल बारीक से इसे पीसकर आपको इसकी पाउडर तैयार कर लेनी है। इस तरीके से आप पाउडर तैयार करते जाएंगे और दूसरी ओर आप चूल्हे पर गुड़ की चाशनी तैयार करेंगे। आपको क्वांटिटी का ध्यान रखना है कि अगर आप एक किलो चावल से अइरसा बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आधा किलो गुड़ की आवश्यकता होगी, हाफ Kg गुड़, जी हाँ। और गुड़ को जब आप चाशनी के लिए तैयार करेंगे तो उसमें पानी की जो मात्रा है, अगर आधा किलो आपने गुड़ लिया है तो फिर एक कप सिर्फ पानी डालेंगे और उसकी चाशनी तैयार करेंगे। आप जो पाउडर आपने तैयार किया है उसे इस तरह से दबा कर रखेंगे यहाँ पर और आपकी चाशनी अब उबलने लगी है। धीरे धीरे ये गाढ़ी होती जाएगी। आपको इस चाशनी को तैयार करते समय अगर आप चेक करना चाहें तो ये कर सकते हैं कि एक छोटी सी चम्मच से अगर आप चाशनी लेकर पानी में डालें तो वो गोल हो जाए एक लड्डू की तरह। उससे ज़्यादा आपको इसे गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि इसमें तार वाली चाशनी नहीं बनती जिस तरह शक्कर में बनती है। अब हमारी ये चाशनी लगभग लगभग तैयार हो रही है, काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है जैसा कि आप देख रहे हैं। हम इसे अंदाज है हमें तो हम देख के ही इसे समझ में आ जाएगा कि और कितनी गाढ़ी करनी है। अभी थोड़ी सी पतली लग रही है, ये देखिए आप चम्मच से जब हम उसे उठा रहे हैं तो जब ये पर्याप्त मात्रा में उबल कर तैयार हो जाए तो अब आपको जो दूसरा काम करना है वो आपने जो चावल का आटा जो आपने रेडी किया था, जो मिक्स करना है उसे इस चाशनी में धीरे-धीरे आपको चावल के आटे को इस गुड़ की चाशनी में डालकर मिक्स करते जाना है। आप एक साथ नहीं डालेंगे, धीरे-धीरे क्वांटिटी में इसे मिक्स करेंगे। इस बात का ध्यान रखें क्योंकि इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना पड़ता है और ये थोड़ा सा टाइम भी लेता है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इसे हम सारे परिवार के सदस्यों ने मिलकर बनाया है, तो आप दूसरे की हेल्प की ज़रूरत इसमें ज़रूर पड़ेगी आपको भी। और इस तरीके से आप गुड़ की चाशनी और चावल आटे का जो मिक्स है उसे आप रेडी कर रहे हैं।
अच्छी तरीके से आप इसे मिलाते जाइए और धीरे-धीरे थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में चावल के आटे को गुड़ की चाशनी में डालते जाइएगा। दूसरी ओर इस दौरान आप चूल्हे पर तेल भी गर्म होने के लिए रख सकते हैं, क्योंकि इसे आपको गर्म-गर्म में ही बनाना होता है। अगर आप ज़्यादा देर इसे छोड़ देंगे तो ये जमकर थोड़ा कड़ा हो जाएगा, फिर आपको बनाने में ये मुश्किल होगी। मुश्किल ही नहीं, बिल्कुल आ, ये उस तरह से बन ही नहीं पाएगा। इसलिए आप तेल भी गर्म करने रख दीजिएगा। और इस तरीके से ये खोए की तरह दिख रहा है, एक गुत्थे हुए आटे की तरह यह रेडी हो जाता है। ये आपको मैंने दिखाया वीडियो जो हम तेल गर्म करने के लिए चढ़ा रहे हैं। ये वीडियो मैंने बाद में आपको यहाँ पर शेयर कर किया है। और ये देखिए आटे की तरह यह हो गया, एक गुथे हुए आटे की तरह, ना तो बहुत सॉफ्ट नरम हो और ना ही बहुत कड़ा हो। अब इसकी एक छोटी सी लोई लेकर उसे आप हल्का हल्का प्रेस करके हाथों से पूड़ी की तरह डिज़ाइन दे देंगे। इसमें किसी भी प्रकार की बेलने चौकी की आवश्यकता नहीं है, हाथों से ही ये रेडी किया जा सकता है। देखिए किस तरीके से ये तैयार किया जा रहा है। और जब आपका तेल पर्याप्त मात्रा में गर्म हो गया हो तो इसे आप फिर उसमें छोड़ देंगे पकने के लिए। ये देखिए हमारा तेल गर्म हो चुका है और हमने इसे उस गर्म तेल में डाल दिया है और ये अब उसमें पकने लगा है। इस दौरान आप चम्मच इस पे चलाते रहिएगा और एक बार इसे पलटने की ज़रूरत पड़ेगी, थोड़ा सा पकने के बाद, हल्का सुनहरा होने के बाद में। जैसे ये एक तरफ सुनहरा हो जाए दूसरी ओर पलट दीजिए। और इस साइड भी सुनहरे होने पर इसे छान कर निकाल दीजिए। और एक दूसरी यहाँ पर अइरसा की जो पूड़ी है वो इसमें तेल में पकने के लिए डाल दीजिए। तो लीजिए दोस्तों, देखिए ये इस तरह से सुनहरे अइरसा हमारे सामने तैयार हो चुकी है। अब इसे हम छान छान कर निकाल लेंगे। खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है और गुड़ से बना होने के कारण ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी लाभदायक है, क्योंकि आपने सुना ही होगा कि शक्कर के काफ़ी सारे ड्रॉबैक्स हैं और ये प्योर गुड़ से बना हुआ है। तो दोस्तों, आप देखा आपने कि कितने आसानी से ये सिर्फ तीन सामानों में तैयार किया जाता है, गुड़, चावल और तेल।
आप भी ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। आपको एक एक करके पूड़ी इसकी जो है डालते जानी है। इस चीज़ का भी आप ध्यान रखेंगे, एक साथ ना डालें, क्योंकि एक साथ अगर आप चार पांच पूड़ियाँ डालेंगे तो वो आपस में चिपकने का डर होता है, इसलिए आप एक एक करके डालते जाइए और उसे छान कर निकालते जाइएगा। आपको इस मिक्स का जितने जल्दी हो सके अइरसा तैयार करना होता है, क्योंकि ज़्यादा ठंडा होने पर जैसे आपको बताया कि यह बनने में मुश्किल होता है और सही अइरसा तैयार नहीं हो पाएगी। तो इस तरीके से हमारा ये अइरसा बनकर तैयार हो चुका है, आप देख रहे हैं। अगर आपको यह Recipe पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और इस तरह के नए नए वीडियोस देखने के लिए मेरे channel Ritesh all in one को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपने मेरे इस चैनल को अंत तक के देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं इस तरह के नए नए वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहूँगा। Thank you, thank you so much for watching.